दोस्तों, उड़ीसा में simplipal tiger reserve में एक tiger मर गया जो कि बड़ा ही फेमस था, जिसको बोलते थे black tiger. अभी रिसेंटली बहुत न्यूज़ आई थी कि उड़ीसा में एक black tiger मिला। जिस तरह से ब्लैक पैंथर होता है, उसी तरह से ये black tiger था, मेलानिस्टिक tiger था। म्यूटेशन की वजह से, जीन्स की वजह से इस पर काली पट्टियां ज़्यादा हो गई थी। दो टाइगर्स की आपस में जो टेरिटोरियल फाइट होती है, उसमें ये tiger मर गया। इस tiger का नाम था टी ट्वेंटी सेवन और उड़ीसा के mayurbhanj जिले के अंदर है simplipal tiger reserve. ये tiger साढ़े तीन साल का था और तीस अप्रैल को सुबह मरा हुआ मिला। इसकी बॉडी में जो निशान मिले, पंजों के निशान, उससे मालूम चला कि ये टाइगर्स की आपस की फाइट में मरा है। बाद में इसका पोस्टमार्टम किया गया और उसके बाद उसकी बॉडी को जला दिया गया, जैसा कि किया जाता है जब कोई tiger मर जाता है। tiger मर जाता है तो उसकी बॉडी का कोई भी पार्ट रखा नहीं जाता, उसकी बॉडी को पूरी तरह से जला दिया जाता है ताकि बॉडी पार्ट्स या स्किन का मिसयूज ना हो सके। अब दोस्तों, इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स पे हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बॉडी पार्ट्स की बात बोली कि tiger की, जब कोई tiger डेड मिलता है किसी भी कारण से, तो उसको टू, तो उसको पूरी तरह से जला दिया जाता है। क्योंकि दोस्तों, अवैध व्यापार जो दुनिया में फल फूल रहा है वो है tiger के स्किन का तो है ही, tiger के बॉडी पार्ट्स का भी है, उसके नाखूनों का भी है, उसकी मूंछ के बाल तक का है। मूंछ के बाल से मैं भी एक पॉइंट याद आ गया, वो भी मैं अभी डिस्कस करूंगा, पहले ये वाली बात कंप्लीट कर दूं कि जैसे एक लोग क्वेश्चन करते हैं कि भाई इंडिया में tiger मिलते हैं, अगर अफ्रीका में tiger ले जाया जाए तो क्या होगा, जहां पे लायन है उनकी आपस में लड़ाई होगी तो क्या होगा, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। आपको एक बात मालूम होनी चाहिए कि अफ्रीका में tiger है, कम नहीं है, साढ़े चार सौ पांच सौ tiger हैं, लेकिन वो जो प्राइवेट फार्म्स हैं, गेमिंग फार्म्स हैं, वहां पर पाले गए हैं और कहा जाता है कि वो इसलिए पाले जाते हैं कि जो tiger के अंगों का व्यापार है उसमें सप्लाई हो सके, कि मूंछ का बाल चाहिए, नाखून चाहिए, इस तरह की जो चीजें हैं उस हिसाब से रेट, ऐसा मैंने सुना है। ऑथेंटिक कितना है मुझे नहीं पता, अगर मैं गलत हूं तो आप फिर कमेंट्स लिखिएगा। तो दोस्तों, जो ये tiger की फाइट है ये भी टेरिटरी मार्किंग से जुड़ी हुई है, जिसकी वजह से इस black tiger की डेथ हुई। और जो मूंछ का बाल है वो भी रिलेटेड है। कैसे, मैं आपको बताता हूं कि दोस्तों, tiger की बॉडी में बहुत सारी ग्लैंड्स होती हैं, जिनसे जैसे हम बोलते हैं ना कि वो सेंट मार्किंग करता है, यूरिन स्प्रे करता है तो सेंट मार्किंग करता है, वो तो सबसे ज्यादा प्रचलित तरीका है अपनी टेरिटरी मार्क करने का।
कि जिसमें कि tiger अपने इलाके में पेड़ों पर यूरिन छिड़कता है और वो यूरिन की एक स्मेल होती है। कुछ लोग जैसे बताते हैं कि अगर आप गूगल पे चेक करोगे तो होता है कि पॉपकॉर्न की, बटर्ड पॉपकॉर्न की तरह से स्मेल होती है और वो स्मेल करीब करीब 40 दिन तक बनी रहती है। ऐसा नहीं कि आज यूरिन करी और वो कल खत्म हो जाएगी। अब इसमें एक सवाल उठ के आता है कि tiger की तो स्मेलिंग पावर नहीं होती, मैंने ही बताया और बहुत सारे लोग बताते हैं। तो मैंने ये बताया है कि स्मेलिंग पावर इतनी ज्यादा नहीं होती कि वो डियर की तरह से या हाथी की तरह से किलोमीटर दूर से सूंघ ले। आदमी की तरह से स्मेलिंग पावर होती है। आदमी भी तो सूंघ सकता है, आप परफ्यूम सूंघ सकते हो, हर तरह की स्मेल आप अच्छी बुरी बदबू खुशबू में आप अंतर पहचान सकते हो, tiger भी पहचान सकता है। अगरबत्ती पास में जलेगी तो आप सूंघ लोगे, लेकिन अगरबत्ती अगर एक किलोमीटर दूर जलेगी तो आप नहीं सूंघ पाओगे। हाथी और डियर उस एक किलोमीटर वाली अगरबत्ती को भी सूंघ लेंगे। यह फर्क होता है जब हम बोलते हैं स्मेलिंग पावर ज्यादा है, कम का मतलब बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होता। तो tiger स्मेल कर सकता है, वो जब दूसरा tiger के इलाके में जाता है उसको मालूम है कि ये दूसरा tiger है, यहाँ पे पंगा नहीं लेना, तो वो वापस लौट जाता है। जब उसका इरादा होता है कि पंगा लेना है, वो कब होता है कि या तो कोई जो बलवान tiger है जो उस इलाके में रूल करता है वो मर जाता है अपनी नेचुरल डेथ या किसी कारण से, तब दूसरा tiger जिसे लगता था कि मैं इससे तो पंगा नहीं ले सकता क्योंकि ये तो बलशाली है, लेकिन अब जो दूसरे tiger है मैं उनसे पंगा ले सकता हूं, अब चलो मैं ही राजा बन जाता हूं। वो जाता है दूसरे को चैलेंज करने, या दूसरा भी आता है। इस तरह से टेरिटोरियल फाइट होती है जब कोई स्ट्रॉन्ग tiger मर जाता है। जब तक वो स्ट्रॉन्ग tiger बना रहता है तो जनरली जैसे मैंने बताया कि पहले 40-40 किलोमीटर की टेरिटरी होती थी, अब टेरिटरी श्रिंक हो चुकी है। एक मेल tiger की टेरिटरी में तीन फीमेल तक होती है और उस टेरिटरी के अंदर ऐसा नहीं कि दूसरे मेल tiger आते जाते नहीं है, लेकिन उससे बच के चलते हैं। उसकी प्रेजेंस दूर से दिख जाती है तो वापस चले जाते हैं, आने की कोशिश करते हैं दूसरे tiger लेकिन हिम्मत नहीं होती, वापस चले जाते हैं। अब इस tiger की डेथ क्यों हुई होगी? दो तरीके से डेथ होती है। एक तो यह है कि एक tiger जब लड़ता है और दूसरा tiger उस पर भारी पड़ता है तो वो भाग जाता है, मैदान छोड़ के भाग जाता है। जैसा कि कल हमने डिस्कस किया था टी वन थर्टी सिक्स जो कि कूनो नेशनल पार्क में पहुंचा है, तीन चार जगह से वो हारा है। पहले रणथंभौर से हारा, फिर वो धौलपुर में हारा, उसके बाद वो कैला देवी में टी एटी यानी तूफान tiger से हारा था। तो कई जगह हारा। इसका मतलब वो जब हारता है तो अपनी हार को मान लेता है, अगर वो नहीं मानता अपनी हार तो वो रणथंभौर में ही मर जाता, वहां से बचता। तो तीन बार मौत को टाल के आया है क्योंकि उसने भागना प्रेफर किया। ये भागना इसलिए भी हो सकता है कि चलो आज नहीं तो कल सही। और एक tiger होता है बोलता नहीं, डू और डाई, कि भाई करो या मरो, या तो जीतूंगा या मरूंगा। तो ये black tiger उसी नेचर वाला था। ये जिस tiger से इसकी लड़ाई हुई, इसने भागना बेहतर नहीं समझा, मरना बेहतर समझा।
तो एक तो लड़ाई होती है और एक tiger ने इसको मार दिया, जो मारने में जितना भी घायल हुआ, पंजे लगे या अक्सर इनकी कॉलर बोन टूट जाती है। जब tiger से tiger की फाइट होती है तो tiger जब अपना पंजा मारता है तो ये वाली हड्डी टूटती है, कई बार बैकबोन भी टूट जाती है। तो जब tiger की बॉडी मिलती है तो इनको खरोंच वगैरह तो मिलती हैं, इनकी हड्डियां भी टूटी हुई मिलती हैं आपसी फाइट में। चलो एक tiger मर गया, दूसरा छोड़ के चला जाता है। ये तो होता है नॉर्मल झगड़ा। एक होता है बदले वाला झगड़ा, रिवेंज ऑफ tiger, और वो किसी कारण से बदला लेता है। और जब वो बदला लेता है तो उसमें tiger दूसरे tiger को केवल मारता नहीं है, उसका कुछ पोर्शन खाता भी है। इसको बोलते हैं कैनिबलिज्म। और ये इसलिए होता है कि वो ये बताता है कि मतलब वो अपना गुस्सा जाहिर करता है। ऐसा नहीं कि उस tiger को भूख लगती है कि डियर नहीं मिल रहा है तो वो tiger को खा रहा है, वो सिर्फ थोड़ा सा पोर्शन ही खाएगा। दो तीन किस्से हुए हैं इस बारे में। एक पीलीभीत में हुआ था, एक बांधवगढ़ में हुआ था। पीलीभीत का तो एग्जैक्ट रीजन मालूम नहीं था। एक बार एक tiger मरा हुआ दिखा था लोगों को, उन्होंने फॉरेस्ट वालों को रिपोर्ट करी कि वहां पर tiger मरा है। जब तक फॉरेस्ट की टीम वहां पहुंची, देखा tiger की बॉडी नहीं है, तो फॉरेस्ट की टीम को लगा कहीं शिकार तो नहीं हुआ है कि मारा और उठा के ले गए। अंदर ढूंढा तो अंदर वो tiger मरा हुआ पड़ा था, उसकी थाई का एक पोर्शन खाया हुआ था। जब पोस्टमार्टम किया तो मालूम चला कि tiger ने ही खाया है, tiger ने ही मारा है, कोई शिकारियों ने नहीं मारा। और उसकी भी कॉलर बोन टूटी हुई थी। कॉलर बोन क्यों टूटी हुई थी? या तो लड़ाई में टूट गई होगी या मारने के बाद जब वहां से खींच के ये tiger लाया तो बॉडी उसकी साढ़े तीन सौ चार सौ किलो की तो बॉडी होती है, जब एक जगह पकड़ के खींचा होगा तो कोई भरोसा नहीं उसने यहीं पकड़ लिया होगा। तो उस खींचने में हड्डी पे जोर आया, हड्डी टूट गई। दोनों पॉसिबिलिटी है। लेकिन वो खाने का केवल एक और एक रीजन था, वो था बदला, गुस्सा जाहिर करना। ऐसा ही एक बदला लिया था बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। वो तो पीढ़ियों का बदला था कि उसमें एक tiger के बाप को दूसरे tiger ने भगा दिया और उसने देखा कि उसको मार रहा है, वो भाग गया। एक बार बदला लेने आया, वो हार गया, दोबारा फिर बदला लेने आया, उसने उस tiger को मार दिया और उसने उसको खाया। वो अपना बदला लेने का प्रतीक था उसका। तो एक जो वो मैं बात बोल रहा था, मूंछ के बाल वाली बात, वो स्लिप कर गई थी मेरे दिमाग से कि टाइगर्स की बॉडी में ग्लैंड्स होती हैं जो कि सेंट छोड़ती हैं। सिर्फ यूरिन एक नहीं होता जो सेंट मार्किंग करता है। जब tiger जमीन को खुरसता है, ऐसे ऐसे जैसे कुत्ते खुरसते हैं, तो उसके जो उंगलियां होती हैं उसमें भी ग्लैंड्स होती है जहां पर सेंट निकलता है, गंध निकलती है, और उससे भी वो अपने प्रतिद्वंदी को खबर देता है कि यहां मैंने खुरस दिया है, सूंघ लेना और मेरी ताकत का अंदाजा लगा लेना।
यही सेंट निकलती है फीमेल से जब वो चलती है और बच्चे उसको फॉलो करते हैं। बच्चे, आप देखो जब टाइग्रेस जा रही होती है, बच्चे पीछे पीछे आ रहे होते हैं। तो एक तो पूंछ होती है, पूंछ में जो सफ़ेद सफ़ेद होता है, लेपर्ड भी और टाइग्रेस भी अपनी पूंछ से भी बच्चों को बताते हैं कि देखो पूंछ को फॉलो करते रहना। लेकिन कई बार बच्चे खेलते कूदते इधर उधर चले जाएँगे, माँ झाड़ियों में चली जाएगी, उसके बावजूद बच्चे फॉलो कर लेते हैं। क्योंकि उसके जो उंगलियों से जो सेंट मार्किंग हो रही होती है, बच्चे अपनी नाक से पास पास सूंघते हुए उन्हें पता होता है कि उनकी माँ कहाँ जा रही है। और जब माँ चाटती है तो उस जब बच्चा पैदा होता है तब से उनको वो स्मेल पता होती है। तो उनके सिर में भी ऐसी ग्लैंड्स होती हैं, जो मूंछ के बाल होते हैं वहाँ पर भी ग्लैंड होती है, पैरों की उंगलियों में होती है, पूंछ में होती है, एनस में होती है, इस तरह की कई ग्लैंड्स होती हैं जिससे एक tiger की पर्टिकुलर स्मेल निकलती है। मतलब अगर तीन चार tiger एक ग्रुप में है तो वो आपस में एक दूसरे को स्मेल से पहचानते हैं। अगर वो आंख बंद करके बैठे होंगे तो वो राम श्याम जो भी नाम उनके अगर आपस में होंगे तो वो जानता है कि मेरे पास अभी राम आया, अभी श्याम आया। और अगर आप बिल्ली पालते हैं तो इस बात को आप अंदाजा लगा सकते हैं tiger के बिहेवियर का कि बिल्ली जब अगर आपके घर में आपके पैरों से सट के बहुत चलेगी, बार बार आपको ऐसा लगेगा कि धक्का, इवन इतना प्रेशर, अगर बड़ा बिल्ला है तो इतना प्रेशर आएगा शायद एक कदम आप पीछे हट जाएँगे। इतने प्रेशर के साथ वो अपनी बॉडी को आपसे रब करेगा या करेगी। वो आपके घर के फर्नीचर में भी रब करती है अपने आप को, सोफे में भी रब करती है। तो वो खुजली नहीं मचा रही होती, वो अपनी सेंट छोड़ रही होती है घर में भी, क्योंकि उसकी उसकी आदत है, उसका वो बिहेवियर है। तो घर में भी टेरिटरी मार्किंग बिल्ली कर रही होती है, और बिल्ली मौसी है, tiger उसका भतीजा है। अब tiger का जो बिहेवियर होता है, ये जो टेरिटरी फाइट होती है जिस बात के लिए कि जब एक दूसरे के एरिया में आना होता है, जैसे अभी मैंने आपको बताया कि एक बलशाली मेल है तो उसके इलाके में तीन चार, दो तीन फीमेल होंगी, एक आध मेल और भी आ रहा होगा, फ्लोटर्स बोलते हैं कि वो एक दो आते रहते हैं जाते रहते हैं, लेकिन बच के रहते हैं, उस tiger के सामने नहीं आते। अब आप जंगल में दहाड़ सुनते हो, दूर से जो हम बोलते हैं एक tiger की आवाज सुनाई दी। एक तो जब tiger शिकार करने निकलता है, उसकी आदत होती है एक बार दहाड़ता है, वो पूरे इलाके को बताता है। तो ये नहीं है कि वो अपने शिकार को बोलता है भाई तुम अलर्ट हो जाओ मैं आ रहा हूँ, क्योंकि शिकार को तो वैसे ही मालूम चलने वाला है कि भाई ये आ रहा है, लंगूर वगैरह कॉल कर देते हैं। इसकी टेंडेंसी होती है कि जानवर की एक तरह की आदत होती है ना, आप देखते हो कोई भी जानवर आवाज निकालता है, मोर भी अपनी आवाज निकालते हैं, हर नॉर्मल कॉल जो होती है रेगुलर, ये इसकी एक अपनी डोमिनेंस की साइन होती है वो दहाड़, और वो दहाड़ दूसरे मेल भी सुन लेते हैं।
और इन्हें पता है भाई कि वो भाई तेरा इलाका मुझे पता मैं नहीं आ रहा। वो इस तरह से पहले बोल देते हैं, ये उतनी ज़ोर से नहीं दहाड़ते हैं जो उसके इलाके में आसपास रहते हैं कि भाई ये चिढ़ के आ जाएगा, हमें और निपटा देगा। तो इसलिए वो जो ज़ोर वाली दहाड़ है वो वही करता है जो डोमिनेंट होता है। एक दूसरी आवाज़ भी होती है tiger की, वो होती कराहने जैसी, मोन, मोर्निंग साउंड बोलते हैं, जिसको अक्सर tiger चलते वक्त निकालता है। वो सिर झुका के चलता रहता है और वो हल्की हल्की कराहने की, जो अगर आपको मोहान मैनीटर वाली जो स्टोरी थी पहले जिम कॉर्बेट के टाइम की, शायद उसमें ये बात थी कि जब उन्होंने पूछा था कि तुम्हें कैसे मालूम कि यहाँ से tiger निकलता है रोज, तो गाँव वालों ने बोला कि हम अपने दरवाजे बंद करके रहते हैं, लेकिन उसके कराहने की आवाज़ निकलती है। तो इससे उन्हें लग रहा था कि उसके पैर में चोट है, तो गाँव वालों को लग रहा था। तो जिम कॉर्बेट ने कहा था कराहने की साउंड तो वैसे वो रेगुलर वे में भी निकालता है, लेकिन बाद में उसके पैर में चोट निकली थी, उस tiger की बात। तो दोस्तों जो वो दहाड़ता है वो आवाज तीन किलोमीटर दूर तक चली जाती है, तीन किलोमीटर दूर तक पता चल जाता है कि हाजी महाराजा साहब निकल गए हैं। ये जो कराहने की आवाज है ये भी 300-400 मतलब आधा किलोमीटर दूर तक सुनी जा सकती है। और एक बहुत ही हल्की सी आवाज होती है, चफिंग साउंड बोलते हैं, जब आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो ग्रीटिंग, एक दूसरे को जब ग्रीट करते हैं बहुत ही हल्की सी आवाज निकालते हैं जो कि बस आसपास के इलाके में ही सुनाई देती है। अब दोस्तों जब tiger दूसरे tiger, ये जो tiger के अटैक करने के सिम्टम्स हैं ये केवल tiger टू tiger नहीं रहते। ये tiger जब आदमी पे गुस्सा होता है तब भी उसका सेम अंदाज होता है गुस्सा होने का, मतलब उसको गुस्सा होने का एक ही तरीका मालूम है। तो जब सामने tiger दिख रहा है, अगर मान लीजिए आप जिप्सी में बैठे हो, tiger आपको सामने दिख रहा है जो कि कहीं और दिख रहा है, एक तो वो घात लगा के बैठना होता है कि वो घात लगा के बैठे कहीं, उस टाइम पे tiger बड़ा खतरनाक होता है। जैसा कि मुझे लगा था जो एक वीडियो में कि वो घात लगा के मुझे लगा पूंछ मेरी तरफ है, फेस दूसरी तरफ है, वो उस टाइम पे अगर आप सामने पड़ गए मतलब बिल्कुल निपटा देगा आपको, छोड़ेगा ही नहीं। मैं अभी आपको इसमें यह भी बताता हूं कि tiger के सामने आप अगर पड़ जाए तो क्या करना चाहिए। पहले मैं वो बता दूं जो अभी बोल रहा था, सिम्टम्स जो होते हैं कि tiger अगर आप फेस कहीं और है, आपको पता करना है कि गुस्सा है कि नहीं है, आपकी तरफ देख रहा है तो फिर तो आपको उसका चेहरा भी दिख रहा है, अगर चेहरा नहीं दिख रहा उसकी पूंछ से भी आप पता लगा सकते हो कि वो tiger गुस्सा है कि नहीं है। अगर वो रिलैक्स नीचे छोड़ रखी है पूंछ, कोई टेंशन नहीं, और तेजी से ऐसे छट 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 चप्पू की तरह से ऐसे पूंछ चला रहा है, इसका मतलब tiger बहुत ज्यादा गुस्से में है। जैसे कुत्ता पूंछ हिलाता है, कुत्ता लाड़ में पूंछ हिलाता है, वैसे नहीं, एकदम जैसे तलवार चलती है ना, तलवार के स्टाइल से पूंछ को ऐसे ऐसे कर रहा होता है, मतलब tiger बहुत ज्यादा टेंस है, कान खड़े हैं। अब अगर मान लीजिए फेस भी आपकी तरफ है, सामने फेस टू फेस तो आप इतना नोटिस नहीं कर पाओगे, अगर आप गाड़ी में हो और वो आपको गुस्से से देख रहा है तो उसकी आंखें चौड़ी कर लेता है, कान भी चौड़े एकदम बिल्कुल खुले होते हैं पूरा। और तीसरा वो अपना एक tiger की स्माइल बोली जाती है, एक वर्ड होता है tiger स्माइल, वो स्माइल करता है, ऐसे दांत दिखाता है अपने कि देख लो तुम्हारे लिए ही है। तो ऐसे स्माइल, बहुत जोर की स्माइल करता है, वो भी ये दिखा रहा होता है कि भाई सामने मत आना। अब दोस्तों जैसे मैंने अभी बोला कि tiger अगर मान लीजिए सामने आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए। अभी आपने एक रिसेंटली वीडियो देखा जिसके बारे में मैंने podcast भी किया था, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में एक जिप्सी के ऊपर एक tiger ने चार्ज किया और tiger के चार्ज का सबसे जीता जागता नमूना वो वीडियो है कि एकदम tiger का फेस भी नजर आ रहा है उसमें। अब अगर आप ध्यान से देखोगे वो गुर्रा रहा है, उसका मुंह भी खुला है, वो बार बार जिस तरीके से बिजली की तेजी से निकल के आया था और जब वो जिप्सी पीछे चली गई थी, आया था या आई थी, टाइग्रेस थी वो, उतनी तेजी से शट करके एकदम से वापस भाग के गई थी, पलट के नॉर्मल चाल में नहीं गई थी। जबकि आपने जिप्सी के बहुत सारे वीडियो देखे होंगे जिसमें tiger रिलैक्स चाल में चल रहा होता है। सबसे ज्यादा आलसी जानवर है जो कि 16-17 घंटे तो आराम करना पसंद करता है, वो इतनी तेजी से, बिजली की तेजी से गया था क्योंकि उसे याद आया कि मेरे बच्चे वहां पे हैं। और वो उसका ब्लड प्रेशर भी आपको दिखा रहा था कि कितनी गुस्से में है वो, कि तेजी से आई थी और उतनी तेजी से गुस्से में पलट के, जब आदमी भी गुस्से में होता है तो बहुत तेजी से मूव करता है। तो एक तो ये चीज हो गई कि उसका एंगर उसने आपने फेस से देखा, लेकिन वो रुकी कैसे थी? जब वो चार्ज कर रही थी तो जब चार्ज करती थी रुकती क्यों थी? जब वो ड्राइवर चिल्लाता था हट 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 ऐसे चिल्ला रहा था ना, तो जब वो चिल्लाता था वो रुक जाती थी। तो tiger जोर से चिल्लाने से रुकता है। अगर tiger आपके सामने आ जाता है तो एक तो आपको अपने आप को बड़ा दिखाना है, जिप्सी वो बड़ी ही थी, उससे ज्यादा हाइट पर थी। दूसरा, जैसे ही कोई चिल्लाता है तो एकदम वो डरती है, डरती है, डरता है। तो tiger से बचने का सबसे बढ़िया उपाय है कि अगर आप बैठे हैं तो खड़े हो जाइए, खड़े होके भी हाथ ऊपर कर लीजिए, अपने हाथ जितने ऊपर कर सकते हैं और जोर से प्रेशर के साथ चिल्लाइए, वो आवाज जो उसके कान पे लगे एक बार उसका ध्यान भंग हो जाए। दूसरी बात, फेस टू फेस आंखें नहीं मिलानी। आंखें मिलाने का मतलब होता है चैलेंज करना कि हाँ भाई मैं तुम पे अटैक करने आ रहा हूं, तो वो attack is the best defence समझ के आपके ऊपर अटैक कर देती है। तो अगर वो ऐसे देख रही है तो आप ऐसे देखें, ऐसे देखने में भी आपको यहां का विजन आ रहा है, साइड विजन आ रहा है, तो उसको लगता है कि मुझे देख नहीं रहे, इनका ध्यान कहीं और है। तो लेकिन आपको पता होता है कि आप पे अटैक कर रही है, और चिल्लाना और अपना हाथ ऊपर करना तो आपको करना ही है। धीरे धीरे बैकआउट करना है अगर tiger से आपकी आंखें मिली हैं या tiger ने आपको देख लिया है। अगर tiger ने आपको नहीं देखा है तब तो आपको निकल जाना है वहां से, जितनी तेजी के साथ आप निकल सकते हैं, क्योंकि उसने आपको देखा ही नहीं है, दूर चले जाइए। अगर वो देख रहा है तो फेस उसकी तरफ ही करना है। जैसा कि सुंदरबन में मैन ईटर tiger अटैक करते थे तो फॉरेस्ट वालों ने तरीका निकाला था कि चेहरे के पीछे मुखौटा लगाते थे ताकि tiger को लगे कि इस आदमी का चेहरा मेरी तरफ है। वो कुछ दिन ही tiger को लगा। tiger बहुत ही ज्यादा समझदार जानवर होता है, उसको कुछ दिन लगा, फिर वो समझ गया ये तो मुझे बेवकूफ बना रहे हैं, तो उसने फिर अटैक चालू कर दिया। उसके बाद उन्होंने करंट लगाना शुरू किया, डमी, ह्यूमन डमी खड़ी कर दी और उस पर करंट छोड़ना शुरू किया कि ताकि tiger को ये लगे कि जब मैं आदमी पे कूदता हूं तो ये करंट मारता है। करंट मतलब सोलर वाला करंट, जिससे उसकी जान ना जाए, जो सोलर फेंसिंग में होता है वो काफी गैप छोड़ के चलती है, लेकिन जब लगता है तो तरीके से लगता है। मैंने अपने एक वीडियो में बताया था कि मेरे एक पहचानने वाले को करंट लगा था और उन्होंने बोला था कि भैया स्वाद आ जाता है जब करंट लगता है। तो वो tiger को बताने के तरीके हैं। तो मुखौटा एक है, तो फेस tiger की तरफ से नहीं हटाना चाहिए जब आप tiger के साथ बैकआउट कर रहे हो, अगर tiger ने आपको देख लिया है। tiger की एक टेंडेंसी और देखी गई है कि जब वो बैठे हुए लोगों पर घात लगाता है और जैसे ही वो लोग खड़े हो जाते हैं, वो अपनी घात, मतलब वो अपना जो प्लान था चेंज कर देता है। मतलब वो जो धीरे दबे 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 जो उसकी कंधे झुका के जो स्टाइल होती है चलने का जा रहा होता है, क्योंकि खेत में काम करने वाले लोग बैठे हैं, उनको नहीं पता कि वो हमारी तरफ अटैक करने आ रहा है, और अगर वो किसी कारण से खड़े हो गए वो वहीं पलट जाता है। ऐसा लोगों ने देखा है जो वॉच कर रहे हैं कि वो अटैक करने जा रहा है और लोग खड़े हुए और वो लौट गया। तो वो बैठे आदमी को एक, इसको कहते हैं कि वो समझता है कि ये जानवर है, कोई बंदर या ऐसी कोई चीज है, इस पर अटैक करने आ रहा होता है। एक रीजन ये है, लेकिन मुझे लगता है कि tiger तो इंसान को अलग से ही पहचान लेता है, लेकिन वो बहुत छोटा शिकार समझ के कि इसको तो मैं ऐसे ही हरा दूंगा, आता है। जब आदमी खड़ा हो जाता है तो एक बार वो डर जाता है कि ये कहीं मुझ पर अटैक ना कर दे। एक दूसरा दोस्तों ये है कि tiger के सामने भागें बिल्कुल ना, या गाड़ी पे है तो गाड़ी भगाइए मत। जैसा कि मुझे व्यक्तिगत रूप से लगा था, वो जिप्सी वाले अटैक की ही बात करूं कि जब मैंने जो उसका लंबा वीडियो देखा था कि उसमें जिप्सी जा रही थी, वहां रुकी, उतरे में एक बाइक निकली, अचानक से टाइग्रेस चार्ज करती हुई आई, पहले वो एक जगह रुक गई। उस वक्त तो जिप्सी वाले के पास चांस था कि वो गाड़ी को शायद आगे बढ़ा देता, उसके बाद वो और आगे आई, जब वो एकदम नजदीक आ गई उस वक्त जिप्सी वाला अगर गाड़ी आगे बढ़ाता तो मेरी व्यक्तिगत राय यह है कि वो पीछे जंप कर सकती थी पीछे वालों पर। तो उस वक्त जिप्सी वाले ने गाड़ी बैक करी, बैक करके पीछे ले गया और बार बार वो चिल्ला रहा था हट हट हट, क्योंकि उस कंडीशन में जब tiger आपके एकदम बगल में हो उस वक्त गाड़ी भगाना, बाइक भगाना गलत बात है। जिस इलाके में tiger होता है वहां साइकिल चलाने की भी सलाह नहीं दी जाती है। अभी कल परसों मुझसे किसी सब्सक्राइबर ने पूछा था कि मैं साइकिल पे चलना पसंद करता हूं और मैं क्या आपके जंगली रिजॉर्ट साइकिल से आ सकता हूं, तो मैंने उनको मना किया था कि साइकिल अच्छा ऑप्शन नहीं है, आप साइकिल से मत आइए।
तो साइकिल चलाने का भी एक एग्जाम्पल दूं दोस्तों। एक पुरानी बात है, एक पोस्ट मास्टर, एक पोस्टमैन था, जंगल के इलाके में कई साल की नौकरी उसकी हो गई थी, पैदल जाके डाक बांटता था और वो सुरक्षित था। जब उसने साइकिल खरीद ली और जब साइकिल से उसने डाक बांटनी शुरू करी तो tiger ने उसे चेज कर लिया था। तो साइकिल के पीछे दौड़ने की उसकी टेंडेंसी है, बाइक के पीछे दौड़ने की भी टेंडेंसी है। मोहान में आपने देखा था कई केस हुए जब बाइकर्स पे tiger ने अटैक किया, चेज भी किया, एक दो बार बाइकर्स बच गए, एक दो बार गिर गए। अभी रिसेंटली जिस tiger अटैक की हम बार बार बात कर रहे हैं सीताबनी में, उस वो एक बाइक के पीछे भी दौड़ा और वो बाइक वाले गिर गए, लेडी भी गिर गई, गिर के उनको चोट भी लगी। हालांकि उस टाइगरेस का इरादा हमला करने का नहीं था, डराने का था, तो वो अपने बच्चों के पास लौट गई। तो चलती हुई चीज के पीछे भागने का, जैसे कुत्ते की आदत होती है, कई वीडियो आप देखोगे कुत्ते के कि कुत्ते के अगर आप बाइक से उतर जाते हो तो कुत्ता पीछा नहीं करता, लेकिन जैसे ही बाइक से आप तेजी से निकलते हो कुत्ता दौड़ने लगता है। तो यही टेंडेंसी tiger में है। तो tiger के सामने गाड़ी भगाना, बाइक भगाना समझदारी नहीं है। तो अगर tiger के अटैक से बचना है तो उसके सामने ऐसे भाग के नहीं निकलना है। हाँ, इसका मतलब यह भी नहीं है कि वो दौड़ के आ रहा है, आप बाइक पे हो तो आप रुक ही जाओ, क्योंकि बाइक पे तो रुक के भी आप नहीं बचोगे। ये ये सलाह मैंने जिप्सी के लिए दी है। अगर बाइक पे हो तो मेरे ख्याल से भागने के अलावा कोई चारा नहीं है, क्योंकि अगर वो चार्ज करके आ रहा है या तो फेस करिए चिल्ला के, जो पैदल आदमी के लिए लागू होते हैं बातें, और या फिर अगर आपको लग रहा है कि आप निकल सकते हो, क्योंकि एक वीडियो ऐसा नेट पे है जहां फॉरेस्ट गार्ड के ऊपर tiger ने अटैक किया था और वो तेज बाइक भगा के निकले थे और उसकी रेंज से बाहर चले गए थे। अब जो ये सीताबनी वाले अटैक की मैं बार बार कर रहा हूं, ये अपने बच्चों को बचाने के लिए कर रही थी और एक तरह से चैलेंज कर रही थी कि मेरी टेरिटरी मत आओ। उसने हालांकि टेरिटरी सड़क के किनारे बनाई थी, ये टाइगरेस की गलती थी क्योंकि सड़क से गाड़ियां निकलती थी, वो तो पक्की सड़क है वहां पे। वो अंदर इसलिए उस टाइग्रेस ने टेरिटरी अंदर इसलिए नहीं बनाई क्योंकि अंदर उसको मेल tiger का खतरा होगा कि उसके बच्चे मार देगा। शायद वो आदमियों की प्रेजेंस को ज्यादा सुरक्षित मान रही थी, लेकिन इरिटेट भी हो रही थी, कंफ्यूज भी थी कि माँ थी, बच्चों को भी बचाना है। ऐसे कई केसेस हुए हैं कि जब tiger की टेरिटरी में आदमी आता है तो जैसे ये black tiger को मार दिया दूसरे tiger ने टेरिटरी फाइट में, इसी तरह से टेरिटरी फाइट के लिए भी tiger आदमी को मार देता है। उसको लगता है मेरे इलाके में क्यों आए तुम। ऐसा एक tiger का किस्सा था, उसने आठ आदमियों को मारा था। उसकी टेरिटरी में जब कोई घुसता था वो सिर्फ मारता था, खाता नहीं था। आठ के आठ को उसने छुआ भी नहीं था, लेकिन मार दिया था। तो वो मैन किलर था, मैन ईटर नहीं था। लेकिन पर्पज यह बताने का मेरा पर्पज है कि टेरिटरी बचाने के लिए वो सिर्फ tiger को नहीं मारता, वो आदमी को भी मारता है, आदमी पर भी चार्ज करता है या अटैक करता है। अब एक चीज और है कि अगर कोई tiger हंट पे बैठा हो, घात लगा के बैठा हो, या वो ऐसे झुक झुक के कहीं जा रहा हो, उस वक्त अगर आपने जरा सी भी आवाज करी कि आपको tiger दिख गया हो, वो घात लगा के बैठा हो, जैसा मुझे आभास हुआ था कि वो बैठा है, या आपको कोई जाता हुआ दिखे, और तब आप ये टेक्निक आजमाने लगो कि भाई हमें तो भागना नहीं है, सामना करना है, या उसको हट हट करके बोलने लगो, वो पलट के आएगा, आपको निपटा के चला जाएगा, क्योंकि आपने उसके शिकार में डिस्टर्बेंस कर दिया है, शिकार को डिस्टर्ब कर दिया है। अगर कुत्ता भी अपने खाने को लेके बैठा होगा ना और आप उसके पास जाओगे तो आप पे अटैक कर देगा। कोई भी जानवर अगर उसके शिकार के बीच में आप आ गए तो आप जाओगे। तो tiger अगर घात लगा के बैठा दिखे तो आप ये तरीके कभी ना आजमाएं, चिल्लाने वाला और उसका ध्यान करने का। उस वक्त शांत रहना, पतली गली से निकलना ही एकमात्र उपाय है। चिल्ला के आप ध्यान अपनी तरफ कर लोगे और उसका सारा गुस्सा जो शिकार के लिए है, क्योंकि वो शिकार भी उसके हाथ से छूटेगा, अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन वो आपके ऊपर निकाल देगा। एक क्वेश्चन जनरली अभी बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने पूछा है कि हाथी को tiger कैसे मार सकता है, हाथी तो इतना ऊंचा होता है उसकी गर्दन तक नहीं पहुंच सकता। तो tiger जब गुस्से में होता है तो एक जंप में हाथी की पीठ तक पहुंच सकता है। एक वीडियो इसके बारे में नेट पे है, मेरे इंस्टाग्राम पे पड़ा है, जिसमें सेम केस था जैसा सीताबनी में हुआ कि उसके बच्चे थे, बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए वो जिप्सी की तरफ आई, लेकिन इतनी ज्यादा गुस्से में नहीं थी तो वो हट हट की आवाज से रुक गई, वापस लौट गई। एक आसाम के शायद काजीरंगा का वीडियो है जिसमें एक टाइग्रेस को डार्टिंग करने की कोशिश हो रही थी खेतों में और उसके बच्चे भी थे वहां पे, और हाथी पे बैठ के डार्ट लगाया जा रहा था। वो बहुत ज्यादा गुस्से में थी, तेजी से दौड़ती हुई आई थी और एक छलांग में महावत के उंगली को काट के ले गई थी। तो दोनों हमले में फर्क था। ये वाली बार बार रुक रही थी और बार बार पीछे हट रही थी, वो हट हट करने से रुक जा रही थी। उस वाले ने तो मौका ही नहीं दिया, वो महावत भी हट हट कर रहा था जो हाथी पे बैठा था, लेकिन उसने सुना ही नहीं वो हट हट की आवाज, इतनी ज्यादा गुस्से में थी, एक छलांग में ऊपर तक आ गई थी। ऐसे ही एक बार छलांग लगाई थी tiger ने, एक हंटर था, उसने एक tiger पे गोली मारी, उसको घायल कर दिया था और उसको वो tiger मरा नहीं था, जंगल में ही था, तो वो हाथी में बैठ के शिकारी उस tiger को ढूंढ रहा था और उसी जंगल में सेम केस था जैसे काजीरंगा वाला केस मैंने बताया, उसमें वो tiger आया और उसने छलांग मारी और शिकारी को वहीं गिरा के मार दिया था। तो tiger एक जंप में हाथी के ऊपर पहुंच सकता है। मेल अडल्ट को मारना तो बहुत मुश्किल है क्योंकि मेल अडल्ट खुद शक्तिशाली होता है, जब वो पीठ पे बैठता है ये अपनी सूंड का इस्तेमाल कर लेता है, लेकिन जब बच्चों को मारता है तो ये बात सच है कि उसके जबड़े में उसकी गर्दन नहीं आती, लेकिन अपने वजन से पहले उसको नीचे गिराता है, फिर उसको चोक करके tiger मार देता है। तो दोस्तों ये कुछ बातें आज मेरे दिमाग में आई विदाउट स्क्रिप्ट जो मैंने बोला।
कि tiger के अटैक के बारे में भी और टेरिटरी फाइट किस तरह से एक tiger की मौत हो जाती है दूसरे tiger की वजह से, या अगर वो बैकआउट कर लेता है तो फिर वो दूसरे इलाके में चला जाता है। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, वंदे मातरम।